हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? एंड फिर से स्वागत है आपका हमारे इस न्यू वीडियो में। एंड जैसे कि आप लोग जान रहे हो कि आप लोग का एग्ज़ाम भी है वो बहुत ही नज़दीक आ रहा है, इसलिए क्वेश्चन है आपका Issue of share है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको देखिएगा। ये जो है Issue of share है, ये लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में आपको पूछ सकता है, ठीक है। मीनाक्षी लिमिटेड है एक, इशू करता है बारह हज़ार, करती है बारह हज़ार का इक्विटी शेयर, जो कि दस is general public payables as दो ऑन एप्लीकेशन, जो कि हमारा दस रुपये का रहता है, और दो, दो रुपया करता है एप्लीकेशन पे, और चार रुपया अलॉटमेंट पे, और चार रुपया फिर करता है फर्स्ट एंड फाइनल कॉल पे। तो चार और चार फोर फोर ऐड करेंगे एट और टू जो हम एप्लीकेशन पे करते हैं वो टेन हो गया। All amounts were received as and when due, और सब अमाउंट जो होता है हमारा रिसीव होता है और कब ड्यू होता है, इसके लिए आपको पास जनरल एंट्री कंपनीज के बुक में करना है, ठीक है। तो चलिए इसका हम सॉल्यूशन आपको हम बताते हैं। ये आपको बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो Issue of share से आपको पूछ सकता है। तो आइए देखते हैं सॉल्यूशन को। तो हमारा क्वेश्चन में दिया हुआ है बारह हज़ार इक्विटी शेयर, आपको कह रहा है ना बारह हज़ार इक्विटी शेयर और दस रुपये के हिसाब से, तो बारह हज़ार को अगर टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल आपका इक्विटी शेयर हो जाएगा, ठीक है। बारह हज़ार आपका इक्विटी शेयर है जो कि दस रुपये का एक है, तो कितना हो जाएगा, तो बारह हज़ार लोगों को मान लीजिए शेयर है आपका, तो एक लाख बीस हज़ार। तो एप्लीकेशन पे कितना रिसीव हो रहा है, अलॉटमेंट पे सब यहाँ दिया होता है। अलॉटमेंट पे दो रुपये रिसीव हो रहा है, तो बारह हज़ार जो है इक्विटी शेयर उसको दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो चौबीस हज़ार रुपये आपको एप्लीकेशन का मनी मिल रहा है। फिर सेकेंड कंडीशन में अलॉटमेंट का जो होता है उसमें अड़तालीस हज़ार मिल रहा है। Then उसके बाद फर्स्ट एंड फाइनल कॉल पे आपको अड़तालीस हज़ार रुपया मिल रहा है। तो इसके लिए आपको जनरल एंट्री पास करना है। तो चलिए बहुत ही सिंपल है, देखिए कैसे है। Bank account D R to equity share application account. First जो एंट्री करेंगे हम लोग bank account D R to equity share application account, amount चौबीस हज़ार रुपये एप्लीकेशन का लिखेंगे। नेक्स्ट इसको हम लोग कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करने के लिए equity share application account debit को debit to equity share capital account को हम लोग यहाँ पे एंट्री करेंगे। तो दो एंट्री हुआ होगा, एक एप्लीकेशन के लिए, फिर अलॉटमेंट के लिए दो एंट्री। तो देखिए अब equity share application account D R to equity share capital account, equity share यहाँ पे हम लोग बाद में कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करेंगे, देख रहे हैं, और इसको यहाँ पे फर्स्ट में हम लोग क्रेडिट करेंगे किसको, अलॉटमेंट अकाउंट को। तो अलॉटमेंट अकाउंट हमारा equity share allotment account debit हो रहा है पहले, then उसके बाद हम लोग बैंक में इसको क्या कर रहे हैं, बैंक को डेबिट कर रहे हैं और अलॉटमेंट को हम लोग क्रेडिट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। सेकेंड कंडीशन में आपको equity share allotment account D R to equity share capital account और अमाउंट जो है आपका वो अड़तालीस हज़ार है, तो अड़तालीस हज़ार यहाँ सेट कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट जो है आपका बैंक अकाउंट डी आर, अब पहले के तरीके चलेगा। सेकेंड में हम लोग पहले एप्लीकेशन कैपिटल को क्रेडिट करेंगे, ठीक है। Then उसके बाद हम लोग बैंक को, हम लोग कैपिटल को क्रेडिट और बैंक को करेंगे फिर। और नेक्स्ट जो है आपका यहाँ अड़तालीस हज़ार हो गया, bank account D R to क्या है यहाँ पे? Bank account D R to equity share allotment account, ये अड़तालीस हज़ार ये भी आपका हो जाएगा। नेक्स्ट जो है आपका फिक्स्ड कैपिटल के बारे में बता रहा है, मतलब share first and final call के बारे में बता, तो equity share fix first and final call को डेबिट करेंगे और कैपिटल को क्रेडिट करेंगे यहाँ पे, तो अड़तालीस हज़ार हुआ। देखिए कैप हम लोग क्रेडिट कहाँ कहाँ करेंगे, तो कैपिटल अकाउंट क्रेडिट करेंगे यहाँ, बस सक, इसमें एक नियम है कि सेकेंड जो अलॉटमेंट का पैसा होगा उसमें हम लोग पहले कैपिटल क्रेडिट कर देंगे, बाद में नहीं करेंगे। उसके बाद जैसे तैसे बाद में करते थे वैसे कर सकते हैं। तो बैंक को पहले लिया है, कैपिटल को कर दिए, फिर आएगा bank account D R to equity share first and final call account, तो अड़तालीस हज़ार अड़तालीस हज़ार हो गया, ठीक है, क्योंकि ये हमारा क्या चीज़ का पैसा था, फर्स्ट एंड फाइनल कॉल का। तो फर्स्ट एंड फाइनल कॉल पे भी आपको कितना रुपया मिल रहा है यहाँ पे, अड़तालीस हज़ार रुपया मिल रहा है। तो देखिए equity share first and final to equity share capital account, bank account D R to equity share first and final call account. तो यही आपका था, I hope आप समझ पाए हो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ एंड नेक्स्ट वीडियो में।